ये 25x का magnification है, इसमें आप एस एम डी रजिस्टर्स को देख सकते हो। इस Microscope के साथ Exhaust FAN भी है, तो जितनी भी फ्यूम्स प्रोड्यूस होती हैं वो इजीली इस Exhaust के जरिए निकल जाती है। हेलो हाय, कैसे हो आप सभी लोग? दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आऊं काइशी की Microscope TX-350E। इसमें 7x से लेके 50x तक का magnification है, USB powered LED lights है, Exhaust FAN है और मेटालिक बेस है। तो चलिए दोस्तों आज करते हैं इस Microscope को अनबॉक्स, देखते हैं इसके फीचर्स को, डिजाइन को, परफॉर्मेंस को, और फाइनली ये भी देखते हैं कि क्या ये Microscope लेने लायक है, क्या ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। तो चलिए दोस्तों आज देखते हैं ये सब। काइशी की ये Microscope आती है कुछ इस टाइप के बॉक्स में। ये काइशी की Microscope है TX-350E, newly design microscope. यहां पर इसका सीरियल नंबर लिखा हुआ है। आइए अब करते हैं इसको अनबॉक्स। डिब्बे में सबसे ऊपर है इसका बेस, मेटालिक बेस है, काइशी लिखा हुआ है यहाँ पर। आगे है कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, एक थैंक यू लेटर है, मेन यूजर मैनुअल है, एलईडी रिंग लाइट है। मेन Microscope इस थर्माकोल के बॉक्स के अंदर है। चलिए इसको ओपन करते हैं। काफी अच्छे से ये पैक हो रखी है। तो यहां पर काफी सारी एसेसरीज हैं, जैसे कि इस बॉक्स के अंदर है Exhaust FAN, बॉल फैंस, एक कवर है Microscope के लिए फॉर प्रोटेक्शन, एक पोल है जिस पर ये Microscope स्लाइड करेगी, मेटेलिक है, काफी भारी है। आगे है कुछ स्क्रूज, एलन कीज। ये है मेन बॉडी Microscope की जो कि काफी अच्छे से रैप होकर रखी है। ये है इसकी मेन आर्म जिस पर ये Microscope फिट होगी। ये कैमरा माउंट के लिए एडेप्टर हो गया, साथ में दो आई पीस हैं। ऑब्जेक्टिव लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए ये एक अटैचमेंट है। और फाइनली इस बॉक्स में है आई कप्स। चलिए सभी पार्ट्स को बाहर निकाल लेते हैं। तो यह है बॉक्स कंटेंट जो कि आपको इस Microscope के साथ मिलता है। चलिए अब इस Microscope को असेंबल करते हैं। मेटेलिक बेस है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, वाइट कलर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यहाँ पर काशी ब्रांडिंग है, पीछे की साइड को आपको ये कुछ ग्रिप्स मिल जाएंगी और काफ़ी अच्छा टेक्सचर्ड है। चलिए अब इस आर्म को इंस्टॉल करते हैं। तो मैं इसको निकाल के इंस्टॉल कर लेता हूँ और बाद में लगा दूंगा। तो इस ब्रैकेट को मैं यहाँ पर इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। तो ये लग गया है। अब इस पर ये आर्म को इंस्टॉल करते हैं।
ये लग गया है। चलिए अब इस ब्रैकेट को लगाते हैं। दोस्तों आप इसको आइदर ऐसे या फिर ऐसा लगा सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको Microscope को कितना हाइट पर रखना है। तो जनरली मैं इसको ऐसा लगा देता हूँ, आप डिफरेंस देख सकते हो दोनों में। तो अगर मैं इसको ऐसे रखता हूँ तो मैं Microscope को की इस आर्म को मैक्सिमम इस हाइट तक ले जा सकता हूँ, और अगर मैं इसको उल्टा रखूँ इस टाइप से तो ये काफ़ी ऊपर तक चले जाती है। राइट now मैं इसको इसी डायरेक्शन में यूज कर रहा हूँ। आइए अब देख लेते हैं मेन बॉडी को। तो यह है काइशी की TX-350E की बॉडी। दिखने में ये बॉडी कुछ इस टाइप की है, नॉमिनल जैसे और बॉडीज होती हैं बिल्कुल वैसे ही ये भी दिखती है। ऑल्दो प्लास्टिक की बॉडी है बट ये काफी स्ट्रांग है, काफी लाइट वेट है। वेट है इसका अराउंड 1.14 केजी। बाकी अगर इसकी लेआउट की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा magnification व्हील। इसमें आप 0.7x से लेके अप टू 5x तक का magnification ले सकते हो। यहाँ पर दो आई पीस इंस्टॉल होंगी, इसको आप अपनी आई के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। जो मेन आई पीस हैं वो इस कंपार्टमेंट में लगेंगे, लेफ्ट एंड राइट दोनों आईज के लिए। ये कैमरे के लिए होल हो गया जिसमें आप कैमरे को माउंट कर सकते हो। यहाँ पर मेन लेंसेज हो गए, दो ऑब्जेक्टिव लेंसेज हैं यहाँ पर। काशी लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर भी काशी लिखा हुआ है, यहाँ पर सीरियल नंबर लिखा हुआ है। तो लुक एंड डिजाइन में ये Microscope बिल्कुल वैसी है जैसे कि नॉमिनल और Microscope होती हैं। चलिए इसको मैं इंस्टॉल करता हूँ। इसको मैं लगा देता हूँ यहाँ पर कुछ इस टाइप से, और यहाँ पर एक स्क्रू है जिसको टाइट करके मैं इसको फिक्स कर देता हूँ। अब इस पर आई पीस, लेंसेज, लाइट्स इन सभी को भी लगा देते हैं। इस Microscope के साथ आपको ये दो आई पीस भी मिल जाएंगे। इनमें वाइड फील्ड है, 10x की magnification है और 23 mm इनके डाया है। मतलब कि आप इससे एक्स्ट्रा 10x की magnification ले सकते हो और काफी वाइड इसकी फील्ड है। चलिए आई कप्स को भी लगा देते हैं। ये दो आई कप्स आपको साथ में मिलते हैं, आइए इनको लगा देते हैं। सबसे पहले इनके ऊपर ये कुछ इस टाइप से फिट हो जाते हैं, काफ़ी टाइटली फिट हो रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात है, ये आसानी से गिरेंगे नहीं। और उसके बाद ये जो आई पीस हैं ये चले जाएंगे इस कंपार्टमेंट में कुछ इस टाइप से। इस Microscope के साथ एक प्रोटेक्शन लेंस भी आता है जिसके जरिए आप डस्ट से और फ्यूम से, मतलब कि धुएं से Microscope के लेंसेज को प्रोटेक्ट कर सकते हो। ये कुछ इस टाइप से लग जाता है। इस Microscope के साथ एक LED लाइट भी आती है। मॉडल है इसका काशी के डी एन सी बी। ये एक LED लाइट है जो कि यूएसबी पावर्ड है। इसमें एक व्हील है जिसके जरिए आप इंटेंसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हो। माउंटिंग स्क्रूज हैं और एक पावर कनेक्टर है।
साथ ही में इस Microscope के साथ एक फ्यूम एक्सट्रैक्टर भी आता है, मतलब कि अगर आप काम कर रहे हो और काफ़ी सारा धुआं निकल रहा है तो इन that case ये फ्यूम एक्सट्रैक्टर काफ़ी आसानी से बेंच से, मतलब कि जहां आप काम कर रहे हो वहां से फ्यूम्स को, धुएं को हटा सकता है। और ये भी यूएसबी पावर्ड है और इन दोनों को पावर करने के लिए एक केबल भी साथ में दी गई है। ये यूएसबी एंड हो गया इसका, और आप एक के जरिए इस FAN को कनेक्ट कर दीजिए और एक के जरिए इस लाइट को। चलिए इस Assembly को इंस्टॉल करते हैं। मैं इस लेंस प्रोटेक्शन कवर को निकाल देता हूँ। तो ये जो लाइट है ये इंस्टॉल होगी इस ग्रूव्स में। तो यहाँ पर दो स्क्रूज हैं। अगर आप देख रहे हो जो स्क्रू की डायमेंशन है वो काफ़ी छोटी है फॉर this lens. तो साथ में इसके तीन एक्स्ट्रा स्क्रूज भी दिए गए हैं to mount these on the lens cover. चलिए लंबे स्क्रूज को लगाते हैं। तो लाइट लेंस कवर के ऊपर लग चुकी है, कुछ इस टाइप से ये दिखती है। चलिए अब इसको इंस्टॉल कर देते हैं। तो ये कुछ इस टाइप से लग गई है। चलिए अब इस FAN को भी लगा देते हैं। तो आप देख रहे हो यहाँ पर एक स्क्रू है जिसके जरिए ये माउंट होगा। इसको इसके अंदर कुछ इस टाइप से फिट करना होगा और उसके बाद स्क्रू से टाइट कर देना होगा। तो ये भी लग गया है। चलिए अब केबल को कनेक्ट कर देते हैं। ये लाइट के लिए हो गया और ये FAN के लिए हो गया। चलिए अब इस कैमरा माउंट को भी लगा देते हैं। ये कैमरा माउंट कुछ यहाँ पर लगेगा, जिसके जरिए आप इसके ऊपर कैमरे को माउंट कर सकते हो। और अगर आप देखोगे तो इसमें आपको काफ़ी स्पेस मिल जाती है। आप कैमरे के फोकस के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो और कैमरे को लगा के आप डायरेक्टली स्क्रीन के ऊपर फील्ड को देख सकते हो। चलिए लाइट को ऑन करते हैं। यहाँ पर मैं Powerbank के जरिए इसको ऑन कर रहा हूँ। तो देख सकते हो ये लाइट है इसकी, और लाइट की इंटेंसिटी को आप डिपेंडिंग अपॉन द requirement zero से लेके मैक्सिमम यहाँ तक एडजस्ट कर सकते हो। और FAN भी ऑन हो चुका है, जो कि टेबल से अगर कोई फ्यूम्स आ रही हैं, धुआं आ रहा है, उसको एक्सट्रैक्ट कर देगा। एक्सट्रैक्ट करके कहाँ डालेगा? ऊपर। तो ये Microscope अब सेटअप हो चुकी है। चलिए अब इसको एडजस्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको Microscope को इस्तेमाल करने से पहले उसको एडजस्ट करना होता है, अपनी आई के हिसाब से एडजस्ट करना होता है, स्पेशली कहा जाए इन आई पीस को। इसके लिए मैं एक ऑब्जेक्ट को Microscope के नीचे रख देता हूँ, लाइट को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ ताकि मुझे दिखे, और उसके बाद मैं Microscope के जरिए जो नीचे रखा हुआ है उसको देखने की कोशिश करता हूँ। तो अभी सब कुछ धुंधला दिख रहा है। सबसे पहले मुझे जो धुंधलापन है उसको हटाना होगा। उसके लिए मैं magnification को सेवन एक्स पर रख देता हूँ और Microscope को ऊपर नीचे करके थ्रू this arm मैं फोकस में लाने की कोशिश करता हूँ तो मुझे एक आई पर फोकसिंग दिख गई है। राइट now focusing तो हो गई है, बट अभी क्या हो रहा है कि दोस्तों मुझे एक आई से तो दिख रहा है बट एक आई से कुछ नहीं। तो इसके लिए मुझे इन आई पीस को इस डायरेक्शन में एडजस्ट करना होगा। इसको कैसे करना होगा दोस्तों, जब भी आप Microscope से देखते हो आपको दोनों आई पर गोल गोल सर्कल दिखेंगे। ये लेफ्ट वाली आई पीस का व्यू है, देख लीजिए, और ये राइट वाली आई पीस का व्यू है। तो आपका जो मोटिव रहेगा इनको एडजस्ट करके कि इन दोनों सर्कल को कोइंसाइड करना है। मुझे इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को कम ज़्यादा करना होगा। और अगर एक आई से इमेज धुंधली दिख रही है तो इन that case मुझे अपनी आई की पावर के हिसाब से मुझे इन आई पीस को रोटेट करना होगा। तो फिलहाल मैं चेक कर लेता हूँ कि दोनों आई से मुझे साफ दिख रहा है, इस आई से साफ दिख रहा है और इस आई से अब साफ दिख रहा है। तो राइट now ये दोनों आई पीस एडजस्ट हो चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों अब इसको रियल टाइम में इस्तेमाल करते हैं। अब रियल टाइम में आप लोग कैसे देखोगे, तो इसके लिए मैं इसके ऊपर एक कैमरा माउंट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं मैकेनिक का R X four fifty camera sensor इस्तेमाल कर रहा हूँ। चलिए इसको माउंट करते हैं और इसको मैं सेम इसी पावर सप्लाई से पावर अप कर रहा हूँ। लाइट जल चुकी है। यहाँ पर मैं 128 का मेमोरी कार्ड भी लगा देता हूँ और इस कैमरे से क्या आउटपुट आ रही है उसको देखने के लिए मैं इसको एक डिस्प्ले के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। तो कैमरा इंस्टॉल हो चुका है। दोस्तों एक चीज़ अगर आप लोगों ने गौर की होगी, जो डिस्टेंस है बेस और इस ऑब्जेक्टिव लेंस के बीच में वो काफ़ी कम है और इतने कम डिस्टेंस पर अगर मैं शोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल कर रहा हूँ या फिर हॉट स्टेशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो इन that case इतनी कम जगह में क्या मैं शोल्डरिंग आयरन को इस्तेमाल कर पाऊंगा और क्या मैं यहाँ पर देख पाऊंगा। इसको सॉल्व करने के लिए मैं 0.5x के इस लेंस का इस्तेमाल कर रहा हूँ जो कि लगेगा ऑब्जेक्टिव लेंस के नीचे। तो सबसे पहले मैं जो डस्ट प्रोटेक्शन वाला लेंस है उसको हटा देता हूँ और उसके बदले इसको लगा देता हूँ। लेंस लग चुका है। अब मैं यहाँ पर इसकी हाइट को बढ़ा सकता हूँ। एक चीज़ दोस्तों मुझे और यहाँ पर करनी होगी, मुझे इस आर्म को फ्लिप करना होगा। अब चूंकि ये और ऊपर जाएगा तो इन that case मैं इसको उल्टा कर देता हूँ, जिससे मैं एक अच्छी खासी हाइट ले सकता हूँ। और साथ ही में मैं इस Exhaust FAN को भी उल्टा लगा देता हूँ, ये अब यहाँ लगेगा। चलिए अब इस बॉडी को लगा देते हैं और मैं यहाँ पर लाइट को भी लगा देता हूँ।
अब काफ़ी डिस्टेंस मिल रही है। चलिए देखते हैं कि अब ये कहाँ फोकस होता है। वाओ, अमेजिंग, देख लीजिए कितनी ज़्यादा डिस्टेंस मिल रही है। इस समय जो magnification है point seven x on this body, ten x from this eye piece, मतलब कि सेवन एक्स हो गया बॉडी से और पॉइंट फाइव पर मैंने लगा दिया, मतलब कि थ्री पॉइंट फाइव एक्स का magnification है। और डिस्टेंस देख लीजिए, और मैं आराम से इस डिस्टेंस पर अब अपने शोल्डरिंग आयरन को, टूल्स को, हॉट स्टेशन को इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो now this microscope is ready to use, ready to test. चलिए दोस्तों अब इस पर कुछ देखा जाए। यहाँ पर मैं आपको कुछ कंपोनेंट्स को दिखा रहा हूँ। साइज इनका काफ़ी छोटा है, ये साइज देख लीजिए, साइज देख लीजिए आप, ये इतना छोटा है। और अगर मैं इसको Microscope के जरिए देखूं तो आप देख लीजिए, ये four C zero nine B MOSFET है। आपको एक और छोटा सा कंपोनेंट मैं दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए, ये है A four W eighty four. देख लीजिए कितना छोटा ये कंपोनेंट है, ये रहा। यहाँ पर मैं आपको एक एस एम डी रजिस्टर दिखाने जा रहा हूँ। इतना छोटा है कि मैं इसको directly with the help of my finger पकड़ नहीं सकता हूँ। और सेम रजिस्टर इससे भी छोटे पैकेज में देख लीजिए। अभी दोस्तों मैं 3.5x की magnification पर हूँ। चलिए इसको बढ़ाते हैं। तो अब ये 10x की हो गई है। मुझे फोकसिंग थोड़ा सा सही करना होगा। तो आप देख लीजिए, जैसे जैसे मैं magnification बढ़ाऊंगा, distance between the object and the objective lens ये कम होती चली जाएगी। इन दिस सिनेरियो आप देख लीजिए, ये दोनों रजिस्टर अंडर दिस magnification. चलिए और बढ़ाते हैं। मैं मैक्सिमम 25x तक ले सकता हूँ विद दिस 0.5 लेंस। तो यह है अराउंड 25x तक का magnification. आइए दोस्तों अब इस Mobile Phone बोर्ड को भी देख लेते हैं ऑन दिस Microscope. इस समय magnification है ऑन Microscope 7x की, और मैंने यहाँ पर 0.5x का ये लेंस लगा रखा है, तो 3.5x हो गया। और इस magnification पर मैं बोर्ड को इंस्पेक्ट कर सकता हूँ, देख सकता हूँ कि कहीं पर कोई कंपोनेंट मिसिंग तो नहीं है, डैमेज तो नहीं है, वाटर डैमेज तो नहीं है ये बोर्ड, और कहीं पर कोई कंपोनेंट डीशोल्डर तो नहीं हो रखा है। अगर कुछ मुझे मेजरमेंट करनी है प्रोब्स लगा के with the help of multimeter या फिर डीएसओ, वो भी मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। अगर मुझे कंपोनेंट्स को शोल्डर डी शोल्डर करना है हॉट स्टेशन के जरिए या फिर शोल्डरिंग आयरन के जरिए, तो वो भी मैं दोस्तों बहुत आसानी से with the help of this microscope कर सकता हूं। मैं प्रिसाइजली शोल्डरिंग डी शोल्डरिंग इस पर कर सकता हूं। बट उसके लिए दोस्तों मैं रेकमेंड करूंगा कि आप कुछ इस टाइप का हीट रेजिस्टेंस पैड ले लीजिए, जिसको आप बेस पर कुछ इस टाइप से रख के अपना काम कर सकते हो। दोस्तों इसके काफ़ी सारे फायदे हैं, जैसे कि इसके ऊपर अगर मैं बोर्ड को रखता हूं तो ये स्लिप नहीं करेगा, स्क्रैच नहीं करेगा नीचे की मेटल को, और ये हीट रेजिस्टेंस है तो इन दैट केस आप काफ़ी ईजिली और आसानी से इसके ऊपर शोल्डरिंग डिशोल्डरिंग कर सकते हो। इसमें आपको काफ़ी सारे कंपार्टमेंट्स भी मिल जाते हैं जहाँ पर आप अपने कंपोनेंट्स को, स्क्रूज को संभाल कर भी रख सकते हो। चलिए मैं आपको कुछ शोल्डरिंग डिशोल्डरिंग करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक आईसी को निकाल के आप लोगों को दिखा देता हूँ। मैं शुगोन का ये हॉट स्टेशन इस्तेमाल कर रहा हूँ फॉर दिस पर्पज़. थोड़ा सा फ्लक्स भी ऐड कर देता हूँ और मैं यहाँ पर एक बैंड नोजल का इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि मैं कैमरे के थ्रू आप लोगों को दिखा पाऊँ कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देख लीजिए ये आईसी निकल गई है। मैं magnification को बढ़ा देता हूँ और मैं इस आईसी को इंस्पेक्ट कर सकता हूँ with the help of this microscope. चलिए मैं आपको एक एसएमडी कंपोनेंट को शोल्डर डी शोल्डर का दिखा देता हूँ। लेट सपोज ये जो कैपेसिटर है ये ख़राब हो चुका है, मुझे इसको निकालना है। आप देख सकते हो काफ़ी ईजिली मैंने इस कैपेसिटर को निकाल दिया है और अगर मेरे पास रिप्लेसमेंट कैपेसिटर है तो उसको मैं ईजिली लगा सकता हूँ। तो ये लग गया है। चलिए अब इस Microscope के ज़रिए मैं इस बैटरी कनेक्टर को भी आप लोगों को निकाल के दिखा देता हूँ। देख लीजिए ये बैटरी कनेक्टर निकल गया है। इस Microscope के साथ Exhaust FAN भी है, तो जितनी भी फ्यूम्स प्रोड्यूस होती हैं वो ईजिली इस एग्जॉस्ट के ज़रिए निकल जाती है। चलिए कुछ शोल्डरिंग आयरन से आपको मैं शोल्डर डी शोल्डर करके दिखाता हूँ। जैसे कि ये कैपेसिटर है, देख लीजिए ये निकल गया है। यहाँ पर आप इस Mobile Phone बोर्ड पर देख सकते हो ये जो यूएसबी कनेक्टर है ये पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पर मैं इस यूएसबी कनेक्टर को निकालने जा रहा हूँ। देख सकते हो जो पोर्ट है, चार्जिंग पोर्ट, वो बुरी तरीके से डैमेज हो चुका है। और अगर मैं ट्रेसेस की बात करूँ तो बोर्ड पर ट्रेसेस सही लग रहे हैं। इस ये वाला जो ट्रेस है ये उखड़ रहा है। तो यहाँ पर कनेक्टर तो मेरे पास नहीं था, मैंने शोल्डरिंग आयरन के ज़रिए एक ब्लैक वायर को ग्राउंड पैड पर और रेड वायर को जो ये पैड कनेक्ट हो रहा है इस डायोड के इस सिरे पर यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो ये दो वायर्स बाहर निकल के आ गई हैं और इसके ज़रिए अब मैं इस जियो Phone को चार्ज करने वाला हूँ। तो काफ़ी प्रिसाइजली और एक्यूरेटली मैं इस Microscope के ज़रिए अपने काम को कर सकता हूँ। काफ़ी एक्यूरेट काम होता है क्योंकि यहाँ पर स्टीरियो विजन है। अगर मैं आई पीस का इस्तेमाल करता हूँ तो एक 3D व्यू मिलता है दोनों आई के जरिए, जिसके जरिए मैं कंपोनेंट्स को काफ़ी ईजिली उठा भी लेता हूँ और कहाँ प्लेस करना है उसको काफ़ी ईजिली रख भी लेता हूँ। ऑल्दो इसमें कैमरा की ऑप्शन भी है जिसके जरिए आप एक मॉनिटर पर लगा के, एक डिस्प्ले पर लगा के जो काम हो रहा है उसको देख सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो। बट इन दैट केस आपको स्टीरियो विजन मतलब डुअल आई वाला विजन, 3D vision नहीं मिलेगा और कंपोनेंट को उठाना, प्लेस करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जबकि in a stereo microscope like this आप काफ़ी ईजिली शोल्डरिंग डी शोल्डरिंग कंपोनेंट्स को प्लेस करना, इंस्पेक्ट करना बोर्ड को कर सकते हो। तो परफॉर्मेंस बढ़िया, क्वालिटी बढ़िया, magnification बढ़िया, और अगर आप 0.5x का लेंस इस्तेमाल करते हो ऑन दिस ऑब्जेक्टिव लेंस तो आपको डिस्टेंस भी बढ़िया मिल जाती है। चलिए मैं आपको मेजर करके दिखाता हूँ कि कितनी डिस्टेंस इस समय मिल रही है। 7x मैंने यहाँ रखा हुआ है, 0.5 का ये हो गया 3.5x, और मुझे डिस्टेंस मिल रही है from this lens to this base around 17 centimetre की। और अगर मैं magnification को बढ़ाता हूँ, मैंने कर दिया है 50x ऑन दिस Microscope और 0.5 है तो 25x का magnification हो गया। तो अगर मैं अब फोकस करूं Microscope को तो इस समय मिल रहा है मुझे 14 सेंटीमीटर तक का स्पेस, जो कि सफिशिएंट है फॉर एनी रीवर्क या फिर any type of soldering, desoldering या फिर इक्विपमेंट वर्क। मैं काफ़ी ईजिली अपने ट्वीज़र को, अपने हॉट एयर स्टेशन को, अपने शोल्डरिंग पैन को इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो डिस्टेंस काफ़ी बढ़िया है। और अगर मैं इस 0.5x के लेंस को हटा दूं तो इस समय 50x का magnification है, आप कंपोनेंट्स को देख सकते हो, और डिस्टेंस मिल रही है 7 सेंटीमीटर्स की। और इस डिस्टेंस पर काम करना, आप नो डाउट ट्वीज़र का इस्तेमाल कर सकते हो, शोल्डरिंग पेन का इस्तेमाल कर सकते हो, इवन अगर आपके पास कोई छोटा हॉट स्टेशन है उसका इस्तेमाल कर सकते हो, बट जगह देख लीजिए काफ़ी कम है। और इस केस में अगर मैं ले जाता हूँ 7x की magnification पर तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिला है। ये 7x की magnification है और डिस्टेंस जो मुझे अभी मिल रहा है वो है 9 सेंटीमीटर्स का। बाकी अगर मैं फील्ड ऑफ व्यू की बात करूं तो ये दिख रहा है on camera in 10x magnification without this lens. और अगर मैं आपको आई पीस के जरिए फील्ड ऑफ व्यू दिखाऊं, इन दिस केस जिसको मैं आपको इस Mobile Phone कैमरे के जरिए दिखा रहा हूं, कितना डिफरेंस दिख रहा है। ये ऑन दिस आई पीस हो गया, ये कैमरे पर हो गया। तभी मैं आप लोगों को कहता हूं कि अगर आप आई पीस का इस्तेमाल करते हो तो आपको डेफिनेटली 3D vision तो मिलता ही मिलता है, साथ में आपको जो फील्ड ऑफ व्यू है वो भी बड़ा मिलता है, तो आपके अगल बगल के जो कंपोनेंट्स हैं वो भी आपको काफ़ी ईजिली दिख जाते हैं। आइए दोस्तों, मैं अब आप लोगों को सेम थिंग दिखाता हूं विद दिस 0.5x। तो ये है 10x, मैंने 20x Microscope पर रखा हुआ है और 0.5x का ये लेंस है। तो 10x इस समय आप कैमरे पर देख रहे हो, और सेम थिंग को अगर मैं आई पीस से देखूं, देख लीजिए आप लोग, नो डाउट 0.5x के इस लेंस के जरिए magnification कम हो जाता है, बट मुझे काफ़ी अच्छा खासा एरिया मिलता है, स्पेस मिलती है जहां पर मैं अपने काम को कर सकता हूं।
ऐसे दोस्तों पॉइंट सेवन एक्स का भी आता है, जिसके ज़रिए आपको अप टू थर्टी फाइव एक्स तक का magnification मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पर फिफ्टी एक्स को सेट करता हूँ, उसमें स्पेसिंग थोड़ी सी कम हो जाएगी, but that is also good. अगर आपको हायर magnification चाहिए थर्टी फाइव फिफ्टी, तो इन दैट केस मैं रिकमेंड करूँगा कि आप पॉइंट सेवन ले लीजिए। अगर आपको फिफ्टी चाहिए तो नो डाउट आपको फिर कोई यहाँ पर लेंस नहीं इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर मैं छोटी चीज़ों को बड़ा करके देख सकता हूँ और अपना काम कर सकता हूँ। आइए दोस्तों अब कुछ और देखा जाए तो यह है सैमसंग का display on 50x magnification. AMOLED screen है, रेड ग्रीन एंड ब्लू तीन ऑर्गेनिक एलईडीज मिल जाएंगी ऑन दिस डिस्प्ले. और यहाँ पर आप Xiaomi के स्मार्ट बैंड के डिस्प्ले के पिक्सल्स को देख सकते हो। रेड एंड ग्रीन एक लाइन में है और ब्लू एक लाइन में। वाओ अमेजिंग, क्या बढ़िया magnification है इस काइशी की Microscope की। इसमें मैं सेवन एक्स से लेके अप टू फिफ्टी एक्स तक का magnification ले सकता हूँ विदाउट दिस नीचे वाले लेंस के। और अगर मैं पॉइंट फाइव एक्स का लेंस इस्तेमाल करता हूँ तो थ्री पॉइंट फाइव एक्स से लेके अप टू ट्वेंटी फाइव एक्स तक की, और अगर मैं पॉइंट सेवन एक्स का यूज़ करूँ तो अप टू थर्टी फाइव एक्स तक की magnification ले सकता हूँ। और कैमरा लगा के मैं जो भी काम मैं कर रहा हूँ उसको मैं रिकॉर्ड भी कर सकता हूँ और टीवी में या फिर डिस्प्ले पर मैं किसी और को भी दिखा सकता हूँ। तो परफॉर्मेंस बढ़िया, magnification बढ़िया, और सबसे बढ़कर कि मैं इस Microscope को काफ़ी ईजिली सेटअप कर सकता हूँ। किसी भी टाइप की कोई दिक्कत नहीं है। तीन माउंटिंग पोजीशंस हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर चॉइस आप इसको कहीं पर भी माउंट कर सकते हो। ऑन दिस बेस, बेस भी काफ़ी बड़ा है, और सबसे बढ़कर कि इसको एडजस्ट करना, सेटअप करना बहुत ही आसान है। और मैं काफ़ी easily with the help of this two eye pieces three D view में अपने काम को बहुत प्रिसाइजली कर सकता हूँ। Assembly कंपोनेंट्स को, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को यहाँ पर आइडेंटिफाई कर सकता हूँ, एनालाइज कर सकता हूँ, बोर्ड्स को एनालाइज कर सकता हूँ और रिपेयरिंग और DIY projects इस पर कर सकता हूँ। तो ये रही काशी की Microscope T X three fifty E, जो कि no doubt look and design wise तो काफ़ी बढ़िया है ही है, साथ में इसमें काफ़ी बढ़िया magnification मिलती है। आप इसको अपने प्रोजेक्ट्स के लिए, रिपेयरिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं तो दोस्तों इस Microscope को रेकमेंड करूंगा। बाकी आप बताइए कि आपको ये Microscope कैसे लगी। अगर आप इस Microscope को मंगवाना चाहते हो तो इसका जो लिंक है मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर जाके इस Microscope को ले सकते हो। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आप सभी लोगों को मेरी ये Video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो आप इस Video को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर कर रहे हो तो साथ में जो बेल आइकन है, घंटे वाला जो निशान है, उसको ऑल करके बजा जाना, ताकि आप लोगों से मेरी कोई फ्यूचर अपडेट, कोई फ्यूचर स्टेप की Video मिस ना हो पाए। नमस्कार, बाय बाय।